कि आज हम 12 क्लास के mathematics की inverserick to masculinity кा आज second part हम solve कर रहे हैं और second part में आज हमारा पांचमा question है इन झाया किनम्लिखित funds को सरलतम रूप में हमें क्या करना है सरलतम रूप में लिखना है तोдеन बॉटस बनपलस सक्वार जैसे इस बनपलस एक्स्वार आया दिमागों आजाना चाहिए या तो 10 माना जाएगा या कोट माना जाता है तो मैंने मान लिया माना X बरावर 10 तब ए बरावर कितना होगा भई ए बरावर हो जाएगा हमारा 10 inverse X वैल्यू लगाते हैं हम अंडरूट बन प्लस 10 स्क्वाइरे माइनस वन अपॉन 10 अब जानते हैं बन प्लस 10 स्क्वाइरे सैकी स्क्वाइर का फोर्मूला होता है अपॉन 10 अब इसको यह लगा हुआ है रूड हट जाएगा सैके माइनस वन अपॉन 10 अब इसक्वाइरे मैंने सैक को किसमे तोड़ दिया सेक को तोड़ देते हैं हम किसमें कॉस में यह हमारा क्या प्राप्त हो जाता है बन अपॉन कॉसे माइनस के बन साइन को टैन को भी तोड़ दिया बटेक कॉसे आप जानते हैं एलसियम ले सकते हैं तो आपको क्या मिलेगा यह लेते हैं तो वन ही मिलाबन से होगी तो कितना हो जाएगा बन माइनस को चे अपॉन कोसे और यह हो गया आपका साइन आ बटे कोसे कोसे से कोसे कैंसल हो जाता है 10 इंवर्स 1 माइनस कोसे upon sin cos को हम किसमें क्या कर सकते हैं इसे तोड़ सकते हैं तो हमने इसे लिखा minus minus plus cos को तोड़ दिया sin के बदों में sin square ay2 इसे लिख सकता हूँ sin ay2 into cos ay2 1 से 1 cancel हो गया अब हमारा क्या बचता है हमने 2 से 2 को काट दिया square से sin गायब है तो sin inverse यह sin बटे cos कितना हो गया 10 ay2 और यह हमारा को जाता है क्या ay2 a की value हमने क्या निकाली थी a की value निकाली थी हमने 10 inverse x और हम लेख सकते हैं इसे कितना 10 inverse x इसी के साथ हमारा पांचमा कोशन sol हो जाता है बात करते हैं मैं अपने छटे कोशन की तो है 10 inverse upon 1 upon and root 1 minus x x square minus 1 मैंने क्या करा x square minus 1 है तो आप देखें या तो sec square minus 1 होता था या cosec square minus 1 होता है तो sec या cosec में से आपको एक मानना है मैंने मान लिया माना x बदाबर sec theta क्या मान लिया sec theta और theta बदाबर कितना हो गया sec inverse x तो ये हमारा प्राप्त होता है 10 inverse अंडरूड sec square theta minus 1 यदि हमने 11 में पॉस्मूले पड़े हैं तो हम इसे बड़े आसानी के साथ सोल कर सकते हैं आप देख सकते हैं sec square minus theta कितना हो गया ये हो जाता है 10 square theta root square है तो इसलिए root हट जाएगा इससे जब root हट जाता है तो ये हो गया 10 inverse 1 upon 10 theta ये उपर पहुंच जाता है ये हो गया 10 inverse cot theta इसे हम क्या लिख सकते हैं इसे हम लिख सकते हैं cot को लिख सकता हूं में 10 pi by 2 minus theta 10th में हमने पड़ा होगा 10 90 minus theta cot theta तो ये हमारा कितना बच्टा है pi by 2 minus theta और theta की value क्या है आपकी sec inverse x चाहें तो हम इसे cosac inverse x भी लिख सकते हैं क्योंकि हम जानते हैं pi by 2 minus sec inverse x is equal to cosac inverse x या फिर आपकी हैं भी अपना answer छोड़ सकते हैं चलो हैं या answer छोड़ देते हैं इसी के साथ हमारा ये चाटा question पुदा हो जाता है बात करते हैं हम अपने आओ 7th question की and root 1 minus cos cos जब 1 के साथ होता है तो sine में टूपता है इसे हम लिख सकते हैं plus 2 sine square x y 2 और 1 plus cos को जब हम open करेंगे तो कितना आ जायेगा 2 cos square x y 2 minus के 1 आप देख सकते हैं 1 से 1 cancel हो गया यह हमें क्या मिला 10 inverse root 2 sine square x y 2 2 cos square x y 2 उसे 2 cancel हो गया यह कितना हो गया भई 10 inverse under root 10 square x y 2 आप जानते हैं square है तो root क्या हो जाएगा हट जाएगा तो यह हमारा हो गया 10 inverse 10 x y 2 तो answer क्या आपका x y 2 यह हमारा answer था अब हम बात करते हैं अपने 8 में question की इन्होंने दिया है 10 inverse cos x minus sin x cos x plus sin x इस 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 तरह का जब भी question आता है मैंने क्या करा पहले वाले term को common ले लिया किसे cost को जिसके पास होगा वो दे देगा जिसके पास नहीं है उसके बटे में चला जाता है तो मैंने cos x common ले लिया कितना हो गया 1 minus sin x बटे cos x यहां से भी हमने cos common ले लिया तो 1 minus sin x plus cos x क्या हो गया cos से cos cancel हो गया यह बसता क्या है हमारा 10 versus 1 minus sin बटे cos कितना होता है 10 10 x 1 plus 10 x अब हम देखते हैं हम इससे लिख सकते हैं 1 minus 1 plus 1 into 10 x लिख सकते हैं हम वही 1 10 की गुड़ा में लिख दे तो इसके मान में कोई परिवर्द ना आएगा नहीं क्योंकि एक हम किसी की गुड़ा में लिख सकते हैं और इससे अब हम क्या कर सकते हैं 1 में आप देखें कि 1 में जो 1 है वो 10 में किस की वैल्यू होती थी जो 1 है वो 10 में पाइवाई 4 की वैल्यू होती है तो हम इससे लिख सकते हैं 1 को 10 पाइवाई 4 माइनस के 10X बन क्लस 1 की जगे हमने लगा दिया 10 पाइवाई 4 इन्टू 10X 11 पे हमने फॉर्मूला पड़ा है 10A माइनस 10B बन प्लस 10A इन्टू 10B मतलब 10A माइनस V का फॉर्मूला जो कि अब हमारे सामने आ जाता है हम लिख सकते हैं इसे 10 inverse 10 PY4 माइनस के X तो हमारा आंसर आ जाता है PY4 माइनस के X यह हमारा आंसर है इसी के साथ हमारा आठमा सवाल समाप होता है अब बात करते हैं हम अपने नमे कोशन की यह है 10 inverse X अपॉन बन रूड A स्कॉर माइनस X स्कॉर हमें मानना है जब भी मैंने आपसे बताया था जब भी X स्कॉर माइनस में हो यह A स्कॉर माइनस X स्कॉर है तो हम क्या करेंगे हम मान लेंगे माना X बरावर A cos या A sin ले लेते हैं हम A sin A तो sin A बरावर कितना होगा sin A बरावर हो जाएगा आपका X अपॉन A और A बरावर हो गया sin inverse X अपॉन A अब हम अपने कोशन को सोल्व करते हैं कोशन था हमारा 10 inverse X अंड रूड A स्कॉर माइनस X स्कॉर वैल्यू हम लगाएंगे X की वो है 10 inverse X की अगर हम क्या लगेंगे A sin A अंड रूड A स्कॉर माइनस A स्कॉर साइन स्कॉर A मैंने क्या करा इसमें आप जानते हैं 10 inverse A sin A मैंने हैंसे A स्कॉर कॉमन ले लिया रूड का जब A स्कॉर कॉमन लिया तो यह हो गया A स्कॉर 1 माइनस साइन स्कॉर A जिसे आप क्या लिख सकते हैं 1 माइनस साइन स्कॉर A को कॉस स्कॉर A और यह रूड में चल रहा है इसलिए यह हो जाता है आपका A sin A इसे हम कॉस स्कॉर लिख सकते हैं तो रूड में है तो A का A स्कॉर का A और कॉस स्कॉर का कॉस A कॉस है A से A कैंसिल हो गया यह कितना हो गया साइन बटे कॉस तो इसे हम लिख सकते हैं 10 inverse तैने यह हो गया A और A किसके बरावर था हमारा A था sin inverse एक सपॉन एक यह हमारा क्या हो जाता है आंसर हो जाता है अब हम बाद में 11 कोशन को देखते हैं अपने 11 कोशन क्या है हमारा 10 inverse 2 कॉस अब sin inverse एक बटे दो है तो हमें मालूम होना चाहिए कि एक बटे दो साइन में किसकी वैल्यू होती है तो एक बटे दो साइन में वैल्यू होती है साइन पाइवाई 6 की आप देख सकते हैं आप क्या लगाते हैं यह हो गया आपका 10 inverse 2 कॉस यह क्या हो जाता है आपका बटे पाइवाई 6 दो से पाइवाई 6 को कैंसल कर दिया कितनी बाद गया तीन बाग यह हो गया आपका 10 inverse 2 कॉस पाइवाई 3 पाइवाई 3 का मतलब है 60 तो कॉस 60 की वैल्यू हमें मालूम होनी चाहिए क्या होती है 10 inverse 2 कॉस 60 की वैल्यू होती है 1 बाइ 2 2 से 2 कैंसल यह हो गया 10 inverse 1 अब आपको 10 में 1 किसकी वैल्यू होती है ये मालूम होना चाहिए तो ये होता है 10 inverse 10 pi y 4 तो ये कितना हो गया आपका 10 pi y 4 मतलब pi y 4 ये आपका क्या हो गया आंसर हो गया इसी के साथ आपका क्या है ये 11 सवाल 16 हो जाता है अब हम बात करते हैं कोट 10 inverse A plus cot inverse A आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए ये फॉर्मूला होता है आपका कोट 5y 2 और कोट 5y 2 की value होती है जीरो की इसी के साथ हमारे ये बाजमा question भी तोल हो जाता है बात करते हैं अपने 13 question की मैंने आपसे बताया था जब भी 1 plus x square आएगा आप हमेशा क्या मानेंगे 10 मानते हैं तो मैंने क्या करा माना x वरावर 10a तो a वरावर कितना हो गया 10 inverse x y वरावर 10b तो b वरावर हो गया आपका 10 inverse y ये हम मान लेते हैं अपने सवाल को हम सोल करते हैं 10 1 by 2 value लगाते हैं x की sin inverse 2 10a 1 plus 10 square a plus cos inverse 1 minus 10 square b 1 plus 10 square b हम इसे लिखते हैं साइन इन्वर्स ये हो गया आपका sin 2a plus cos inverse ये फॉर्मुला हो जाता है 1 minus 10 square b 1 plus 10 square b cos b का 10 1 by 2 ये हो गया आपका कितना 2a plus 2b 2 हमने क्या ले लिया common ले लेते हैं 10 1 by 2 2 जब हमने common लिया ये हो गया a plus b 2 से 2 cancel हो गया आपके पास बचा क्या 10 a plus b हमने formula open कर दिया ये हो गया 10 a 10 b 1 minus 10 a into 10 b अब हम देखते हैं 10 a किसकी value थी x की और 10 b किसकी value थी y की मान हम बापस करते हैं ये हो गया आपका x plus y 1 minus xy यही हमारा क्या है आंसर है अब हुम बात करते हैं अपने 14 question की बड़ा important question है थोड़ा सा में दिहान से करना है बहुत आसान question है ये sine sine 1 by 5 plus cos inverse x इसे लिख सकता हूं में sine 5y2 वही बन जो value है sine में sine 90 की value 1 होती है तो इसे में लिख सकता हूं अब हमने compare कर दिया ये भी sign है और ये भी sign है तो compare कर दिया तो ये कितना आ गया आपका sine inverse 1 by 5 plus k cos inverse x is equal to pi y2 मैं cos inverse को इदर ले जाता हूं sine inverse 1 by 5 बरावर pi y2 cos inverse x आपको formula मालूम होना चाहिए pi y2 minus cos inverse x बरावर sin inverse x आप compare कर सकते हैं ये दोनों तरब आप sign ले सकते हैं तो ये क्या आगया आपका x बरावर 1 by 5 यही हमारा क्या हो गया answer हो जाते हैं पनमे question तो हम बात करते हैं और निका है निम्लिकित मैं x का मान ग्याद कीजिए ये equation दे रखिए 10 a plus v वाला हम formula अपना लगाते हैं 10 inverse x plus 10 inverse y वाला formula हमें मालूम है plus x plus 1 x plus 2 1 minus x y तो x की जगे x minus 1 x plus 1 अपन x minus वो x plus 2 हम एल्शियम लेते हैं बरावर में हमारा कितना है पाई वाई 4 एल्शियम लेते हैं अब हमने इसका एल्शियम लिया तो फिर x plus 2 की multiply हुई किस से x minus 1 से plus x plus 1 की multiply हुई x minus 2 से एल्शियम आ गया x minus 2 x plus 2 ऐसी हमने बन ले लिया एल्शियम ले लेते हैं x minus 2 x plus 2 minus x minus 1 x plus 1 x minus 2 और x plus 2 इस से ये क्या हो जाता है हमारा cancel हो जाता है हम इससे आगे बढ़ाते हैं तो ये हमारा हो गया कितना 10 inverse x की गुड़ा जब x से करी तो x square minus x plus के 2x minus के 2 plus x की गुड़ा x से करी होता है x square minus 2x प्राफ्ट होता है ये हम देखते हैं a plus v a minus v तो ये हमारा जो हमें प्राफ्ट होता है वो प्राफ्ट होता है x square minus 4 minus x square plus 1 बराफ्ट पाई भाई 4 आप देखते हैं x square से x square कैंसे हो जाता है हम 10 inverse को उधल ले जाते हैं तो ये कितना हो गया हमारा x square और x square ये हो गया 2x square minus x से plus x कैंसे हो गया और ये हमारा हो जाता है minus के 4 upon minus के 3 बरावर 10 pi by 4 आप देखते हैं 2x square minus के 4 बरावर कितना हो गया 10 pi by 4 की value 1 होती है 2x square minus 4 इसकल तो minus के 3 4 इदर चला गया तो 2x square minus 3 plus 4 2x square इसकल तो 1 आप देखते हैं x square बरावर 1 by 2 और आप लिख सकते हैं x square plus minus 1 by root 2 इसी के साथ ये question हमारा क्या हो जाता है समाफ्थ हो जाता है बात करते हैं हम अपने नहीं जा सकते हैं तो कुछ और सोचते हैं sin inverse हम लिख सकते हैं ये कितना है sin pi minus pi y 3 वही pi में से 3 pi minus pi 2 pi y 3 हो जाएगा sin 180 minus theta क्या होता है sin 180 अब ये pi y 3 हो गया अब हम देख सकते हैं ये कितना हो गया pi y 3 क्यों क्योंकि ये बिलोंग कर रहा है minus pi y 2 से plus pi y 2 को तो इसका मतलब हमें sin inverse के range को भी दिहान रखना है वही हमें answer देना है इसी साफ से ये value आ रही है हमारी किसकी 10 की 10 की value क्या है आप जड़ा देखते हैं 10 की value है 3 pi y 4 3 pi y 4 को आप किस हिसाफ से आप देखते हैं 10 की जो range है आपकी domain range को जब jack करते हैं तो minus के pi y 2 से plus pi y 2 135 आ रहा है ये जो की 90 से जादा है 90 से हम उपर नहीं जा सकते तो इसका मतलब कुछ और सोचते हैं हम इसे इसे भी हम क्या लिख सकते हैं 10 pi minus pi y 4 आप जानते हैं 10 x सी minus theta minus के 10 pi y 4 minus 10 में आगे आ जाता है हम लिख सकते हैं इसे 10 pi y 4 इसका मतलब ये हमारा answer हो गया minus के pi y 4 इसी साथ से आप cos में देख सकते हैं cos में कितनी value दे रखी ये हमारा विकल्प है हमसे पूछ रहा है कि हमारा कौन सा answer हो सकता है cos का आप range पहले बड़ा ध्यान से देखे cos inverse का 7 pi y 6 जो कि उसकी range से बहार है cos inverse हम क्या लिख सकते है cos को 2 pi minus k 5 pi y 6 आप देख लें 6 दुनी बारे बारे में से 5 गटाएंगे कितना आएगा 7 cos 360 minus theta हम 44 दूर्दांस में इसका मतलब cos में रहता है और हम इसे लिख सकते है cos 2 pi minus k 5 pi y 6 तो यह हो गया हमारा cos inverse cos 5 pi y 6 5 pi y 6 हमारा answer है कुछ विद्यारती जलवाजी में 7 pi y 6 को अपना answer बता देते हैं जो की गलत है तो हमारा एक option 5 pi y 6 होगा जो की सही है हम बात करते हैं 8 में question की यह 10 दिया है यह sign है और यह court है तो हम क्या करेंगे sign को court में 10 में change कर लेते हैं तो मैंने क्या करा मैंने मान दिया sign inverse 3 by 5 is equal to a आप जानते हैं पॉसे को लिख सकते हैं बरावर गूड 1 माइनस sign square a जिसे हम लिख सकते हैं 1 माइनस 3 बटे 5 तो 9 बटे 25 लगुत्तम लेंगे तो 25 माइनस 9 बटे 25 कितना आएगा 16 16 किस कबर होता है 4 का और 25 पांच का हमारे पास sign a की value हमारे पास cause a की value है हम क्या लिख सकते हैं इसे 10 a 10 a कितना हो गया sign a बटे और अगर एकी value लिखना चाहें तो कितना लिखेंगे एकी value तो यह दे रखी हैं साइने को लिख सकता हूं है sign a बटे cause a sign a की value मुझे मालूम है 3 बटे 5 और इसकी cause की 4 बटे 5 5 से 5 कैंसल हो गया कितना हो गया 3 बटे 4 तो a बड़ावर कितना हो गया a बड़ावर हो जाता है 10 inverse 3 by 4 और a किसके बड़ावर था sign inverse 3 by 4 के तो sign inverse 3 by 4 को 3 by 5 को क्या लिख सकते हैं 10 inverse 3 by 4 यह हमें दिहान दखना है अब हम अपने question को up solve करेंगे अब हम अपने question को solve करते हैं sine inverse 3y5 को हम लिख सकते हैं 10 inverse 3y4 तो जो कि हम अपनी सवाल में लिखेंगे 10 inverse 3y4 और cot inverse को 10 में जब change करेंगे तो यह कितना हो गया 2y3 10 10 inverse और formula हमें याद होना चाहिए 2y3 1-3 by 4 इंटू 2y3 LCM देखने में हमारा LCM कितना आता है 3 तिया 9 पिलस 4 दुनी 8 LCM आया था हमारा बार है 4 तिया बार है 12-6 अपॉन 12 12 से 12 हमने cancel कर दिया 10 inverse 9,8,7 बटे 6 हमारा option कितना आ गया 17 बटे 6 हमारा क्या आ गया answer आ जाता है इसी के साथ यह question हमारा क्या हो जाता है sum आप बात करते हम अपने किसमे question की cot में inverse है आपको मालूम होना चाहिए formula आपको मालूम होना चाहिए क्या लिख सकते हैं हम इसे पाई माइनस cot inverse root 3 आप इसे लिख सकते हैं 10 inverse root 3 minus pi minus minus plus cot inverse root 3 आप लिख सकते हैं यह एक formula भी बनता है और अगर formula आप नहीं बनाना चाहते हैं तो फिर आप इनके मान लगा सकते हैं यह formula बनता है आपने formula पढ़ा है 10 inverse X plus cot inverse X pi by 2 तो हम इसकी जगे pi by 2 भी लगा सकते हैं अन्यथा root 3 और root 3 की value भी आप 10 inverse और cot inverse में लगा सकते हैं minus pi minus pi by 2 हमारा क्या आजाता है answer आजाता है इसी के साथ प्रश्णवली 2.2 हमारी समात होती है और मिलते हैं अगले next video में